सब्सक्राइब करता हूं तो उसी सिल्सेले को हम कंट्रियो रखते हुए आज डे 58 जिसमें एंटर कर चुके हैं तो चली देखते हैं आज में पास क्या-क्या वर्ड्स हैं आप पे लिए लेकिन उससे पहले अगर आप चला पर नए हो तो चला आपको सब्सक्राइब कर लो ब करते हैं वीडियो को और देखते हैं वीडियो में क्या है हमारे पास तो अगर हम बात करें जो हमारा पहला वर्ड आज है आज का वो है टॉट टॉट एक वर्व होती है इसका मतलब होता है तो किसी को न यह कहना भाई तुम इंपॉर्टेंट हो और तुम आप पास जो करना आप कह सकते हो ठीक है तारीफ करना किसी की से नॉनिम देखे तो प्रेज करना और हेल्ड करना अन्टॉनिम की बात करें तो स्लैम्ड करना और पैंड करना मतलब बैच जित्ती करना है स्लैम् मतलब होता खिशाई करना होता ठीक है चलो असका सेंटेंस में अगर यूज रहे हैं ठीक है कुछ लोगों ने बत्व बोला चलो नेक्ष्ट देखते हैं अकला जो बड़ा वाक्या है पस क्या है आदी को सरल बना गऄ उसे बहतर करना फिक है यह होता है स्ट्रीम लाइन एक शब्द में कहा है तो आसान बनाना कह सकते ओ Аप ठीक है और बात कर एं शेनोड़ा की तो स्मूध है स्लीक है जलीक है एं storm की बात करें तो hinder है barrier है एक रुकावटे है उसमें बात करें sentence में इसको कैसे use किया गया है तो he recently begin seeking proposal for streamlining the process तो उसने अभी हाली में proposal मतलब प्रस्तावना ठीक है प्रपोसल्स लेना शुरू किया उसने कि बाई जो स्ट्रीम ना प्रस्तावना के लिए मांग शुरू किया कि भाई यह काम करा जाया थाकि हमारा जो काम प्रस्तावना वह आसानी से हो सके ठीक है कोई भी process होता है जैसे अब ही रीसेट में government टें होती है, इसका मतलब होता है to continue doing something even though other people say that you are wrong or that you cannot do it, तो किसी काम को लगातार करना, करते जाना और मुझा आपकी society आपके लोग, कुछ लोग कह रहे हों कि भाई ये चीज गलत है, मत करो, फिर भी आप अब करे जा रहे हो, तो persist आप मानने रहे हों कि तो अब क्या करे हो, persist कर रहे हो, एक शब्द में अगर हम बोले, तो जारी रखना, continue रखना, ठीक और synonym की बात करें, तो keep करना और continue रखना, ठीक बात करें, एंटॉनिम की, तो pause मतलब रुप जाना, और विठोड मतलब रुप जाना होता है, ठीक है, sentence में इसका use देखे, if you persist in making so much noise, I shall call the police, तो अगर आप, जो आवाज है हल्ला माचाते रोगे, तो मुझे पुलिस को बुलाना पड़ेगा, ये sentence में सा बोला गया है, ठीक है चलो आगे देखे, अगला जो word हमाँ पास क्या है, वो है ambit, ambit एक नाउन होती है इसका मतलब होता है scope, extent, or bounds of something, मतलब किसी चीज का दाइरा, एक limit, कि एक चीज कहां तक है, वो होता है, ambit का, ठीक है, कि कोई particular चीज कहां, जिसे मालो कि आपके जिसे state में रते हो, जिसे मैं यूपी में रता हूँ तो यूपी का दाइरा केतना है, तो ambit, कहते हैं, यूपी के ambit केतना है, पूरा जो ambit है, ये जिसे मैं अपला है, यूपी के आखरी state में जाओ और वहाँ पे, इसके boundary पे खड़े के कह सकते हो, और core rhythm center जाओ, एग्रम center होता है, इसका end name, ठीक है, बात करें, sentence में से कैसे use किया गया है, तो this case falls clearly within the ambit of the 2021 act, तो ये जो case है, ये 2001 act के दाइरे के अंदर आता है, ठीक है, ये clearly दिख रहा है, चलो, आगे देखें, अगला जो word है हमारा पास, वो क्या है, वो है snoop, snoop एक noun होती है, इसका मतलब होता है, to look around secretly and without permission in order to find out some information, तो कहते हैं नहीं कि, मुझा एक example दो, कि कहते हैं नहीं कि अगल बगल जब आपके घर में कुछ हो रहा होता है, मालो, थोड़ा बहास हो रही है, लाई-जगड़ा हो रहा है, तो अगल बगल वाले लोग क्या कर रहा है, तो आपके घर में कोई अच्छा काम हो रहा है, बढ़ए हाद चीश चल लगी है, तो अगल बगल ड़को bonito क्या करते हैं, आपढ़ी हो जब आप जब कर रही है é तो वो चार ओर देखना ठीक है किसी information को gather करने के लिए आप चुपके से कहीं जाकर देख रहे हो ताक जाक की कर रहे हो उसको बोलते है इस नूप ठीक है तो एक शब बोलो तो ताक जाक करना हो सकता है इसको ठीक है और synonym की बात करने तो pre ठीक है और inquiry दोनों pre का मतलब भी ताक जाक ह तो उसे ये शक हुआ कि उसके निबर जो आये थे घर में वो मिलने नहीं आये थे बस उसे snoop करना है ताक जाकी करना है कि उनके घर में क्या चल रहा है ठीक है ये बताय गया sentence में चलो आगे देखें अगर जो बाता माँ पास क्या है वो implication implication एक नाउन होती है इसका मतलब होत अगर आप पढ़ाई करोगे तो उसका effect पढ़ेगा कि आपका exam clear हो जाएगा आज नहीं पढ़ोगे तो exam नहीं clear होगा ठीक है ये बता आग example के तो इसका एक शब्द बोलें तो प्रभाव पढ़ना implication में प्रभाव पढ़ना किसी चीज़ का ठीक है synonym की बात करें तो influence और impression अन्टॉनिम की बात करें तो deceived और exclude इसके अन्टॉनिम हो जाएंगे बात करें इसको sentence में कैसे यूज चिया गया है the new law will have serious implication for our work तो जो नया कानून आया है उसका बहुत ही ज्यादा serious implication पढ़ने वाला है हमारे काम पर ठीक है ऐसा sentence में बोला गया है चलो आगे देखो अगला जो बढ़ने वापा हो क्या है contentious contentious एक adjective होता है ठीक है इसका मतलब होता है likely to cause argument मतलब कोई ऐसी चीज ना जिसके throw आप argument कर सकते हो कोई ऐसी चीज जो आपको argument करने का मौका दे रही हो मतलब बहांस का कारण बन रही हो ठीक है वह होती है contentious ठीक है विवाद कह सकते हो आप एक शब्स में इसको और synonym की बात करें तो debatable और controversial बजाएगा ठीक है that the outbreak of the violence was pre-arranged तो जो एविदेंस है वो contentious है मतलब contentious मतलब कारण वाना उस विवाद का उस evidence ने ये proof कर दिया कि भाया जो विवाद हुआ था जो जो वाइलेंस हुआ था वो पहले से ही arranged था पहले से ही प्रेपेर किया गया था कि खोज अंबूच के करना है ठीक है तो ये evidence जो है वो विवाद का कारण वाना ठीक है ये कह सकते है चलो आगे देखें अगला जो word है माँ पात वो है screwpulis screwpulis ये बहुत खतना के इसका pronunciation screwpulisly screwpulisly ठीक है screwpulisly ठीक है एड़वर होता है ये बहुत बारिश की practice किया हो रहे हैं फिर भी नहीं गोल पाया हूँ meaning होता है इसका in a way that is careful to do the morally right thing तो कोई ऐसी चीज कर रहे हो जो सही है morally सही है लेकिन आप उसको भी कियों कि गलती ना हो जाए अगर वो गलत हो जाए तो लोग उल्टा टाइप सोचेंगे तो एक तरह से जो नैतिक रूप से सही काम करने के लिए सावधान है ठीक है वो होता है यूज किया गया है तो he has a reputation as consistently hard working and scrupulously honest and fair newspaper man तो वो इसका जो reputation बना है वो ये बना है कि वो बहुत ही hard working है और बहुत ही scrupulously मतलब बहुत ही जाता honest है and fair newspaper बहुत अच्छा है बहुत चीजें बहुत अच्छे से mannered वरीके से करता है और बहुत morally बहुत अच्छा है morally चीजें morally वो कभी गलत नहीं करता किसी का ना नैतिक रूप से चीजों को सही करता है ठीक है वो ऐसा newspaper पेपर मैन है वो आगे देखो अगला जो बड़े माँ पास क्या है वो है battered battered adjective होता है इसका मतलब होता है no longer looking new कोई ऐसी चीज़ जो नहीं दिखने रही है damaged है और out of shape है बना ऐसी चीज़ कह सकते हो आप तो इसको एक शब्द मोलें तो घिसा पिटा होए वो चीज़ है तो battered है घिसा पिटा है और synonym की वाद करें तो creaky है delipidated है ठीक है और बात करें अन्टानिम की तो undamaged है unbroken है sentence में उसको कैसे यूज़ किया गया है तो he wore a very battered old hat and sunglasses तो उसने बहुत ह चीज़ है पिटा वो head pen रखा है और संग्रासल लगा रखी है ठीक है चलो आगे देखें अगले जो वाटम आपा क्या है वह articulate एक वर्व होती है इसका मतलब होता है to say something clearly to or to express your idea or feeling तो किसी चीज़ को ना बहुत clearly कहना या आपनी idea या feeling को express करना वह होता है articulate करना ठीक है चलो इसके synonym की बात करें तो expressive है fluent है antonym की बात करें तो inarticulate है hesitant है ठीक है और बात करें sentence में इसको किसी उज़ किया गया है तो some people find it difficult to articulate their feeling तो कुछ people ऐसे होते है न वो रोग अपनी feelings को कहनी बाते हैं समझानी पाते हैं दूसरों को ठीक है तो वो मतलब इस sentence में सब आ गया है और इसको अगर एक शब्द में कहें तो यह इस पस्ट एक शब्द हो का articulate का है इस पस्ट साफ साफ कह सकते हो अब इसको कि एक शब्द में इसको इसको इस पस्ट कह सकते है articulate को स्पष्ट रूप से ठीक है चलो तो आज मेरे पास यतने ही words से दाईज दो important word लेका रहा हूँ एक synonym एक antonym comment box में comment करिए अगर बना पाएं तो और अगर एक sentence बना सकते तो बहुत अची बात है बहुत help करने वाला आपके जब आपका mains exam होगा और आपका essay आएगा तो बहुत help करेगा यह जो आज मैं करा रहा हूँ आगर आप करते हो तो ठीक है तो guys वीडियो में इतना पीडियेफ और लिंक वीडियो की यही डालता हूँ ठीक है जड़ों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जब तक रहें thank you and God bless you all